नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar24 sach se samna. मैं हूं आपके साथ दिलासा दास। पिता का साया सिर से उठने से दुखी बेटियों को प्रिया ने बनाई आत्मनिर्भर। जी हां, Jap नेत्री प्रिया राज ने कसेरा गांव स्थित मृतक मोहम्मद हलीम के घर जाकर उनके परिजनों को सांत्वना दी है। पिता के मौत के बाद बेसहारा बनी मृतक की बेटियों को सिलाई मशीन के साथ आर्थिक मदद भी की है। वहीं इस दौरान मृतक की पत्नी व दोनों बेटियां भावुक होकर रो पड़े हैं। फिर परिजनों को किसी तरह से समझा बुझाकर शांत करवाया गया। उन्होंने कहा कि जब भी किसी बेटी का कोई दुख देख लेती हूँ तो कोशिश यही रहती है कि उसके दुख की घड़ी में उसका साथ देकर उनके दुखों को बांट लूं। वहीं पिता के साया सिर से उठने के बाद परिवार में मुसीबत हो गई है, इसलिए इन बेटियों को मदद करने का दिल में ख्याल आया और फिर हमने आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से सिलाई मशीन भेंट की हूँ। वहीं पिता के साया सिर से उठ जाने के बाद परिवार में मुसीबत हो गई है, इसलिए इन बेटियों को मदद करने का दिल में ख्याल आया और फिर हमने इसे आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से सिलाई मशीन भेंट की ताकि सिलाई मशीन सीखकर अपना गुजर बसर कर सके। बताते चले कि इस दौरान उन्होंने मृतक के परिजनों को उचित मुआवजा का मांग की है, साथ ही इस घटना में शामिल सभी अपराधियों की जल्द गिरफ्तारी की भी मांग की है। वहीं स्थानीय समाजसेवी शशांक शेखर ने कहा कि महज पाँच साल से समाज से उत्कृष्ट कार्य करती आ रही प्रिया ने एक बार फिर मानवता का मिसाल कायम किया है।
आज हमारे पंचायत खिरहर में मृतक मोहम्मद हलीम की बेटी को प्रिया राज ने सिलाई मशीन और आर्थिक मदद किया है, जो वाकई सराहनीय है। और साथ ही मैं पुलिस प्रशासन से निवेदन करूंगा, आरोपी की गिरफ्तारी जल्द से जल्द हो और समाज में ऐसी प्रिया राज समान और भी युवती और लोग जो भी हैं उभर कर सामने आए, इससे समाज का कल्याण होगा।
इनके द्वारा किए गए मदद वाकई सराहनीय और प्रेरणा स्रोत है। मालूम हो कि करीब 10 दिन पूर्व खिरहर थाना क्षेत्र के कसेरा गांव में एक ठेला चालक का इसलिए सिर को धड़ से अलग कर दिया गया ताकि दरिंदों की काली करतूतों का पर्दाफाश न हो जाए। बताया जा रहा है कि मृतक ने गांव के कुछ लोगों को एक महिला के साथ अवैध संबंध बनाते हुए देख लिया था, जिसके बाद उन लोगों को भय बना हुआ कि सुबह सबको पता चल जाएगा। इसलिए मोहम्मद हलीम को गांव से ढेर करीब दूर में जाकर उसके गर्दन को काटकर अलग कर दिया, जिससे उनकी दर्दनाक मौत हो गई। इतना ही नहीं, उन अपराधियों ने पहचान छुपाने के लिए कटी सिर से दोनों आंखें निकाल ली, दोनों कान भी काट दिए और फिर सिर को कहीं छुपा दिया। हालांकि घटना के दो दिन बाद सिर बरामद हो गया। उधर घटना के करीब 10 दिन बाद भी हत्यारे की गिरफ्तारी नहीं होने के कारण क्षेत्र के लोग में आज भी दहशत व्याप्त है। सभी प्रकार की खबरों के लिए आप देखते रहिए Bihar24 sach se samna.